येस न्यू चेप्टर है आज चेप्टर का नाम है बहुत सिंपल चेप्टर है ये कॉस्ट आफ कैपिटल और बुक्स जो है लिंक मैंने डाल दिया है बुक्स आ चुकी है बात कि उन्होंने कहाए बुक्स इसी के अंदर हम दोनों पार्ट्स कवर करेंगे कोई चेंजिस नहीं है तो बुक्स का लिंक डाल दिया जो बाई करना चाहता है कर सकता है चलिए देख है सर कॉस्ट का मतलब क्या होता है पता है पहले हम चैप्टर को समझेंगे सर कॉस्ट का मतलब होता है खर्चा कॉस्ट का मतलब है सर खर्चा अब सर कैपिटल का मतलब क्या होता है जर्नली हमने कैपिटल जो समझा है अकाउंट्स में यहां पर थोड़ा सा अलग रखते है तीन बातों को capital के अंदर include किया जाता है पहले हम सरिफ capital के अंदर मतलब capital मानते थे कि honor ने जो पैसा लगा दिया that is capital लेकिन यहाँ पे तीन points को capital के अंदर consider करेंगे एक तो आपका equity share capital होगा equity share capital सर और क्या हो सकता है एक हो सकता है preference share capital preference share capital जो बच्चे new आज की class में होगे उनको समझ में आएगा पूरा कोई tension की बात नहीं है और एक होता है हमारा debenture यह आपके लिए new है सर एक्विटी और preference तो पहले भी पता था कि capital का ही पार्ट होता है corporate account में देखा लेकिन debenture तो loan का पार्ट है और plus में bond यहाँ पर reserve का कोई इतना चक्कर नहीं रहता ठीक है उसका ध्यान रखेगा reserve अगर यहाँ पर इतना नहीं रहता तो उसका कोई tension नहीं है तो chapter क्या है cost of capital अब हमें सोचना किसके point of view से बता है तो interest on capital business के लिए expense होता है या फिर income होता है business के लिए क्या होता है जितने बच्चे live में वो सभी जवाब दें कि interest on capital क्या होता है business के लिए आपको यह point समझ में आ जाता है तो फिर हमारा आगे आसान हो जाएगा करना expense कुछ बच्चे income income तो sir यह होता है हमारा expense income नहीं होगा यह क्या होगा हमारे लिए एक expense माना जाता है interest on capital अब आप सभी बच्चों को यह बात तो पता ही होगा कि मालिक अलग होता है और business अलग होता है यानि honor और business अलग होता है आपने law में भी पड़ा है Salomon versus Salomon कि business अलग, honor अलग तो ऐसे situation में मान लो यह honor है और मान लो यह business है यह business है अब honor जब business में पैसे लगाता है तो business के लिए क्या माना जाता है capital तो business इसी लिए सिर्फ इसी लिए इस capital को वो पता है कहां दिखाता है liability में क्यूंकि business भी मानता है कि भाई मालिक अलग है और हमने मालिक से उधार पैसे लिए है business क्या मान लेता है कि हमने honor से क्या करा है उधार पैसे लिए हुए है सिर्फ इसी reason की वज़े से हम मान लेते है इसी वज़े से हम मान लेते है कि honor अलग है business अब business अगर इस capital के उपर interest की बात करें तो business इससे interest ले लेगा या इसको interest देगा ये capital किसने लगाया अब business को इससे ब्याज लेना चाहिए इस capital पर या business को ब्याज देना चाहिए देना चाहिए भाईया आप तो आप ऐसा थोड़ी होगा तो अब इस chapter में हमें क्या सिखाये जाता है cost का मतलब भी खर्चा है जो हमारा equity share वाले को हम क्या देंगे बताओ dividend देते हैं preference share वाले को भी क्या देंगे dividend देंगे और debenture वालों को क्या देंगे हम interest देंगे ये तो पता है न तो suppose करो के मेरे पास 10 रुपे का equity share capital है 10 रुपे का preference share capital या 100 रुपे का preference share है और मान लेते हैं कि 50 रुपे का debenture है तो मेरा total capital कितना हो जाएगा कौन बताएगा 10 रुपे 100 रुपे और 50 रुपे total capital कितना हो जाएगा देखो मैंने capital के नीचे Windows हो किया इन सभी का जोड ही तो capital होता है तो आप बोलोगे sir total capital जो होगा 160 देखो मैं question आसान आसान ही पूछता हूँ लेकिन बच्चे सोसने इसका answer यह होगा के नहीं होगा होता आसान ही है कितना होगा 160 ठीक है अब मैंने कहा कि मैं equity वाले को dividend देने वाला हूँ मान लो एक रुपए dividend दूँगा इसको मैं ठीक है मैं preference share वाले को 5 रुपए dividend दूँगा और debenture वाले को मैं interest देने वाला हूँ मैं 3 रुपए तो आप मुझे बताओ सबसे पहले capital कितना है 160 रुपए अब इस capital के उपर मैं dividend interest सब कुछ मिला के कितना मेरा खर्चा हर महीने हर साल का हो जाएगा तो एक और पांच छे और तीन यानि 9 रुपए कितना खर्चा हो जाएगा हमारा 9 रुपए हो जाएगा समझ रहे बात अब यह 9 रुपए हम amount के terms में देख रहे हैं लेकिन हमें questions में जवाब देना है percentage के terms में कि आपका कितना percent आपका capital पे हर साल चला जाता है यानि आपको एक तो group पूरे को जोड़ के एक console relate percentage भी बताना होगा आपको और एक आपको ये भी पूछा जा सकता है कि equity पे चलो बताओ कितना percent जाता है तो simple सी बात है भाईया equity पे कितना जा रहा है एक रुपए जा रहा है तो छे परसंट छे होगा पांच ठीक है छे परसंट जा रहा है अगर मैं बोलू total कितना percent जा रहा है तो average कर दो गया है ना total percent कितना होगा पांच दस पंदरा और छे आप ऐसे थोड़ी करोगे पांच और दस पंदरा और छे अठारा अठारा परसंट थोड़ी नो रुपए के बराबर होगा आप तो इस capital के उपर अगर 18 percent calculate कर दोगे तो बहुत जादा हो जाएगा यह तो तो हम average कर देंगा 18 divided by 6 कितने होते हैं 18 divided by 3 है ना 3 से average कर देंगे 6 तो हम ultimately 6 percent निकाल देंगे मतलब मैं एक overall idea दे रहा हूँ कि chapter का core theme क्या है ऐसे निकलेगा नहीं का answer मैं बस overview दे रहा हूँ कि यह चीज़े चाहिए examiner को और हम यह क्यों निकालते हैं क्योंकि जितना हमारा cost of capital ज्यादा होगा उससे हम decide कर पाएंगे कि भाई business के अंदर हमें इस cost of capital को कम करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए और किस portion पे हमें कम करना चाहिए interest वाले portion को कम करना चाहिए या dividend वाले portion को कम करना चाहिए या फिर आपका दूसरे किसी और part का कम करना चाहिए और cost of capital क हम short form में न, पता है क्या बोलेंगे? के ओ, क्या बोलेंगे? के ओ, एक और word बोलते हैं हम इसको. W.A.C.C. Weighted Average Cost of Capital, हम आगे देखेंगे, फिलाल आप याद रखना, के ओ होता है, Cost of Capital, जैसे science के अंदर potassium को क्या बोलते हैं, के बोलते हैं न, आपने 9th class में पढ़ा हो तो, सेम ऐसे कुछ यहाँ पर word आएगा, जिसका मतलब आपको समझना हुआ, वैसे तो Cost of Capital बोलोगे, तो Cost में तो सर, C आना चाहिए, C, O होना चाहिए Cost of Capital में, लेकिन इसको denote हम किस से करेंगे? के, O से करेंगे, O small और K capital, ऐसा नहीं कि O capital कर दोगे, तो फिर मतलब गलत निकल जाएगा, ठीक है? तो सर, अच्छा, चलिए अभी दिखा देते हैं, अब क्लियर है नाउ? तो हमारा टॉपिक क्या चल रहा है सर? Cost of Capital, Cost of Capital का मतलब, हमारा कितना खर्चा होता है, किसके उपर सर? Capital के उपर, और Capital क्या होता है सर? तीन चीजों को मिला के Capital बनता है, कौन कौन सर? Equity, Share, Capital, Preference, Share, Capital, और Debenture कहलो, Loan कहलो, Bond कहलो, इन सभी को जोड देंगे, कि इन सभी का मतलब होता है Capital, और इसके उपर कितना खर्चा हो रहा है, यही हमें एक percentage के terms में निकालना है, इस chapter का theme भी यही है, और last truck इस chapter में हम यही सिखने वाले हैं, that is cost of capital, तो cost of capital में हमें किस-किस का cost निकालना है, फटा-फट बता दो, तीन चीजों का cost निकालना है, preference share का cost निकालना पड़ेगा, और debenture का, equity share को हम, equity share को हम denote करेंगे, वैसे मैं आगे लिखूँगा, लेकिन यहां बताते जाता हूँ, equity share को हम बोलते हैं, K-E, cost of equity, ठीक है ना, cost of equity, preference share को हम बोलेंगे, K-P, cost of preference share, K का मतलब cost है यहां पर, और debenture को क्या बोलेंगे, बता दो कोई, K-D, short form है इनके, तो हमें क्या निकालना है, इस chapter के अंदर, K-E, K-D, और K-P, तीनों निकालना है, तीनों को कैसे निकालना है, नहीं निकालना है, उन सारी बातों पर हम discuss करने वालें, तो चलिए, एक-एक करके, हम ना पहले इसको निकालना है, लेकिन हम ऐसे चलेंगे, पहले K-D निकालना सीख लेंगे, फिर K-P निकालना सीख लेंगे, अगर K-D आ गया है, तो K-P तो वैसे आ जाना है, फिर last में हम क्या सिखेंगे, K-E, तो आज की क्लास में देखते हैं, हम कहां तक पहुँच पाते हैं, जितने आगे जा पाएंगे, उसके हिसाब से हमारा ठीक रहेगा, 350 इंटू 100 क्यों, अरे यह मैंने एक ऐसा अर्जम्शन लिया, परसंटेज निकालने के लिए बस, चलिए सर, आगे आ जाते हैं, यानि सर, मैं स्टार्ट करने वाला हूँ पहला, और पहला क्या स्टार्ट करूँगा, मैं कॉस्ट, आफ डिबेंचर, अब डिबेंचर कह लो, या फिर कह लो, कॉस्ट आफ, लोन कह लो, या कह लो, बॉन्ड, sir bond और debenture एक ही होता है फरक बस सरकारी company और normal होता है यानि अगर state bank of India को पैसे की जरूरत है और वो आपसे debenture issue करके पैसे लेगा तो उसे bond कह देगा वो और मुझे अगर पैसे की जरूरत है आपसे पैसे लूँगा और debenture दूँगा मैं बस यही फरक है बाकी bond और debenture में कोई ऐसे फरक नहीं होता और loan तो आपका loan होता है जो bank से आप लेते हो normally किसी काम के लिए ठीक है तो पहला point है cost of debenture इसके अंदर हमें दो point सीखने है अब debenture दो तरीके के होते हैं मैं debenture के उपर ही चलूँगा क्योंकि bond और आना आपका loan बड़ा कम आता है तो मैं debenture की बात करूँगा तो sir और bond cost of bond को KB बोल देंगे और loan को KL बोल देंगे वो तो understandable है बागी formula एक ही रहेगा sir दो क्योंकि debenture दो परकार के होते हैं एक debenture ऐसा होता है कि मैंने आपको debenture ईशू किया आपसे एक लाख रुपे लिया और आपके मुझे पैसे वापस करने compulsory है कब वापस करूँगा एक tenure जब company बोल दे के पैसे वापस कर दो या फिर मैं आपके पैसे एक certain time के बाद वापस कर दूँगा जैसे कि law कहता है कि 20 year के बाद आपको पैसे you have to return करना ही करना पड़ेगा तो जैसे ही मैंने आपके पैसे return किये तो इसका मतलब होता है मैंने debenture को redeem कर लिया यही सीखा है आपने अभी recently सीखा ही है तो जब debenture दो तरीके के होंगे एक होगा redeemable debenture और एक होगा भी exist करता है तो इसलिए आप बच्चों को सीखना पड़ेगा यह तो हमारे दो तरीके के हो सकते हैं एक होता है हमारा redeemable और एक होता है irredeemable तो मैं पहले लिख देता हूँ irredeemable irredeemable और एक होगा हमारा redeemable सर redeemable क्या होगा redeemable का मतलब और irredeemable का मतलब irredeemable का मतलब होता है जिसके पैसे हम कभी भी life में वापस नहीं करेंगे और redeemable का मतलब होता है जिसके पैसे हम वापस करेंगे certain time के बादी return करना पड़ेगा समझ मैं आई बात इसका लिखने की जुरत तो है नहीं यह तो clear होना चाहिए आपको Sir, Irredeemable के लिए formula क्या होता है अगर Irredeemable निकालना हो यानि आपको अगर KD निकालना हो मैं अब D लिख रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि इसको मैं KD बोलूँगा अगर आपको KD निकालना हो तो कैसे निकालोगे Sir KD निकालने का formula क्या है KD निकालने का formula है I 1 माइनस में T divided by NP into में 100 अब समझते हैं यह formula बना भी क्यों है सारी चीज़े समझेंगा दीरे दीरे Sir, KD का मतलब Sir, KD का मतलब cost of debenture Sir, I का मतलब interest 1 है यह 1 का मतलब तो एक ही होता है और T का मतलब tax T का मतलब क्या है मारा tax अब T के बाद NP का मतलब net proceed अब आपको KD में कोई समस्या नहीं पता है KD क्या है आपको I में कोई समस्या नहीं interest rate होता है debenture पे 10%, 12% वो rate हो गया आपको T का मतलब कोई समस्या नहीं tax देता है 30% लेकिन अब NP क्या है यह वो समस्या है net proceeds Sir, NP क्या होता है net proceeds कोई है क्या है कोई NP Sir, NP क्या होता है net proceeds net proceeds का मतलब अब देखो आपका खर्चा जो होता है जैसे मान लो मैंने debenture आप से पैसे बोले 100 रुपे का एक debenture आप debenture लेना चाहते हो आपने बोला हाँ Sir, मैं लूँगा debenture और हो सकता है कि मैं आपको 100 रुपे के बदले मैं बोलू आपको 10% का discount दूँगा अगर आप आज हमारी company के debenture खरीद लेते हो तो 100 के बदले मुझे कितने मिलेंगे 90 दोगे अब आप क्योंकि 100 रुपे के बदले मैं कितना 10% का discount दूँगा तो आप मुझे कितना दोगे 90 और अगर rate मैं बोलू कि Sir, 10% का हर साल का आपको ब्याज मिलेगा तो अब मेरे लिए जो खर्चा है वो 100 रुपे पे मेरा 10% ब्याज जाएगा या 90 पे जाएगा बताओ मैं ब्याज calculation की बात नहीं कर रहा मैं ब्याज calculate तो 100 पे ही करूँगा लेकिन मैंने कितने रुपे पैसे लिये मार्केट से 90 लिया तो हमें जो percentage निकालना चाहिए वो 90 के according एक factor percentage निकालना चाहिए कि actual जो है ना वो आपको दिख रहा है 10% है लेकिन 10% नहीं है कहीं वो 10% से ज़्यादा आपको ब्याज पढ़ रहा होगा आप logic लगाओ आपका 10 रुपे तो ब्याज जाना ही जाना है लेकिन अगर आपको मैं discount नहीं देता तो 100 रुपे पे 10% जा रहा था तब तो ठीक था 10% है लेकिन अब जा रहा है किसके उपर 90 रुपे पे 10 रुपे जा रहा है आपका इसका मतलब आपका percentage आपको दिख जरूर रहा है 10% लेकिन वो 10% से कहीं ज़्यादा बैठेगा अगर आप निकालोगे तो क्योंकि आप क्या करोगे इस case में 10 divided by 90 तो आपका वो 11 point something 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 आ जाएगा तो net proceeds का मतलब होता है कि हमें debenture holder से कितना पैसा मिला वो नीचे आपको divide में रखना है अब debenture holder से पैसा एक तो discount minus हो जाता है है ना कई बार ऐसा होता है कि हम na discount minus करने के बाद कई बार हमें बहुत सारे खर्चे भी करने पड़ जाते हैं जिसको हम बोलते है flotation cost जैसे हमें advertisement देना पड़ेगा अब मानलो मुझे suppose करो मैं 5 लाक रुपे करजा ले रहा हूँ उस करजा करने के लिए मैंने 20 अजार का तो advertisement में ही दिया लोगों को बताने में तो ultimately मेरे pocket में 5 लाक नहीं आए ना मेरे pocket में कितने आए 480 तो मैं ब्यास तो 480 के हिसाब से अपना factoring करूँगा क्योंकि financial management बोलता है एक एक रुपे का हिसाब रखा जाएगा और actual हिसाब रखा जाएगा जो दिखता है वो होता नहीं actualist में तो हमें पूरे चीज़े सोच के करना होगा तो net proceeds का मतलब होता है कि आपका जो face value है वो minus कर दो क्या इसमें से discount और आपका plus हो सकता है premium plus क्या हो जाएगा premium जैसे मैंने 10 वाला debenture आपको 12 रुपे में दे दिया अब मुझे 10 रुपे का ब्याज 12 रुपे पे जा रहा है तो plus क्या हो जाएगा premium और इसमें से minus हो जाएगा हमारा floatation cost जगह नहीं है इसलिए ऐसे लिख रहा हूँ floatation cost sir जो floatation cost होता है क्या होता है यह एक certain percentage given होगा और वो calculate होता है हमारा face value पे या इसको अभी रहने देते हैं कई बार दूसरे amount पे भी हो जाता है यानि एक percentage होगा जैसे मैंने बोला कि भाई आप मैंने 100 रुपे आपको दे रहा हूँ जिसमें 1% तो मेरे को advertisement में ही लग जाना है और 10% मैं आपको discount भी रहा तो ultimately मेरे pocket में net proceeds proceeds का मतलब आना मुझे कितने मिलेंगे 100 रुपे था 10% का तो discount ही लग गया भाई और 1% तो हमारे पास 89 रुपीज आएगा तो net proceeds कितना माना जाएगा 89 रुपीज माना जाएगा अगर मैंने कहा कि 100 रुपे का मेरा एक debenture है और 3% बैंकर को मुझे एक तरीके से brokerage देना पढ़ रहा है बैंक से लोन लेने गया बैंकर को मुझे 3% का commission देना पढ़ रहा है तो ultimately 100 रुपे में से आपको अगर 3% का commission देना पढ़ रहा है नेट प्रोसीड्स का आपको फंडा क्लियर हुआ 97-89 बिल्कुल सही सही आपको नेट प्रोसीड्स का concept क्लियर हुआ सर नेट प्रोसीड्स है क्या actual में बताइए क्लियर है नेट प्रोसीड्स अब आगे चलते हैं आगे हम formula को ऐसा नहीं कि यह formula बना है तो बस लगा दो अब 1-T क्यों होता है 100 तो आप सभी को पता है कि percentage को define करने के लिए हम 100 multiply में करते हैं लेकिन यह है 1 interest 1-T इसका मतलब सर अगर मेरा 10 रुपए का ब्याज हो और tax मेरा अगर मान ले इतने 40% हो तो मैं यहाँ पर करूँँगा 1 minus में 40% का मतलब 0.4 हो जाता है short में लिख दिया थोड़ा तो ultimately इसको solve करो तो इसका मतलब आपका आ जाएगा यह 6 हम क्या सीख रहे हैं cost of debt निकालना यानि KD निकालना लेकिन सर अगर आप उपर में 6 रखोगे तो आपका 6 रुपे के हिसाब से percentage आएगा है ना जबकि आपने तो ब्याज का payment कितना किया है 10 तो आना चाहिए 10 लेकिन आप 6 क्यों रख रहे हैं इसके पीछे भी logic है अब ध्यान दिजिएगा ये 1 minus T क्यों करते हैं उस बात को समझते हैं suppose करो मैं आपके सामने ना एक income statement बनाता हूँ या मैं आपके सामने एक पुराने वाला P&L बना देता हूँ सभी को P&L profit and loss पुराने वाला 11th class वाला याद है मैं एक simple सा बना देता हूँ इधर लिखते थे हम buy sales है ना यादों का trading profit मान लेते हैं 50,000 और इधर क्या लिखते थे two purchase मान लो 10,000 मैं बहुत ज़्यादा amount नहीं लिख रहा है एक के दुख्य amount लिख देता हूँ इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता था अब आपना यह मत सोचिए का trading तो उपर बनता है P&L मैं एक trading P&L mix करके समझाने के purpose के लिए बना रहा हूँ यहाँ पे लिख दिया salary मान लेते हैं 1000 यहाँ पे लिख दिया bed dates कितने रुबे bed dates मान लो 500 यहाँ पे लिख दिया interest क्या interest profit and loss में आता है जी हाँ आता है मान लो पंदरा पंदरा सो रुपे अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ के net profit कितना आएगा तो simple सी बात है सर यह भी कोई मुश्किल थोड़ी ना है यह तो फटा फट बता देंगे हम तो minus कर देंगे 2, 3 और 13,000 तो कितने बचेंगे 30 37 ठीक है कितने बचेंगे 37 समझ रहे हो अब 37 अब आपका tax का rate जो है ना सरकार ने तै कर दिया government ने तै कर दिया कि आपको income tax जो देना है suppose करो आपको 50% देना है कितने percent tax देना है आपके पास income यानि आपका profit आपके पास profit जरूर 37,000 है लेकिन क्या ये 37 के 37,000 आप बैंक में जमा कर सकते हो क्या बताओ क्या ये 37,000 पूरे हम बैंक में जमा कर सकते हैं तो जवाब नहीं क्यूं नहीं कर सकते 37,000 tax भी दोगे अगर आप सरकार के tax नहीं दोगे तो आपके business को बंद भी करना पड़ सकता है rule के इसाब से तो मैं पहले इसमें से minus कर देता हूँ क्या tax इसका मतलब देखा जाए तो tax अगर माना जाए तो इसका आधा कितना होगा कितने 18,500 और मेरे pocket में आ गया यानि अब मैं अगर पूछू मेरे को मुझे बच्चे बता दो मुझे आप बता दो कि मेरा कितने रुपे पे यहाँ हक है तो आप बोले का सर आपका जो हक है न वो आपका हक किस पे सरिफ 18,500 और है समझ मैं आई बात आपको आपका right कितने पे है 18,500 अब मान लो अगर मेरे पास interest नहीं होता मान लो अगर मेरे पास interest नहीं होता इंटरस्ट का खर्चा ही नहीं होता तो मुझे बताओ मेरे पास फिर कितने रुपे होते कौन बताएगा अगर मेरे पास मैं हट जाता हूँ मेरे पास अगर interest नहीं होता अभी आपने बोला सर आपके पास ना तो बताओ हमारे पास कितने पैसे होते हैं देखते हैं कितने बच्चे जवाब देते हैं इसका बिलकुल देखो मैं तो सीधा सीधा कुछन पूछ रहा हूं बस आप से हमारे पॉकेट में कितने पैसे होते ऑप्शन नंबर वन बच्चे तो कह रहे हैं 35,500 होते हैं अरे भाई टेक्स भी देना है ना एक 19,250 एक 17,250 हर बच्चों का अपना अलग-अलग उपीनियन है जायतर बच्चों का 19,250 आ रहे हैं सर 19,250 इसका मतलब सर कैसे 19,250 देखते हैं उस सिचुएशन में अगर इंटरस नहीं होता तो हमारा जो प्रॉफिट होता न वो पता कितना होता 38,000 और हम इसके उपर टेक्स देते किसके उपर टेक्स देते 38,500 रुपे पर टेक्स देते और 50% टेक्स होता इसके उपर तो कितना आता हमारा 19 तो जिन बच्चों ने जवाब दिया कि सर आपके पास 19,250 रुपे होते तो 24,250 गलक जवाब है बाई 19,250 पहले ये देखिए समझने वाली बात है अगर नहीं समझोगे तो फिर कोई फाइदा नहीं है अब आपका इंटरस कितना कम हुआ आपने बोला सर मैं अगर आपसे साधारन वेक्ति से पूछू ना मैं कि बताओ इंटरस कितना दिख रहा है तो हर कोई बोलेगा 1500 लेकिन एक्चुल माइने में आप फाइनली देखो कि आपका इसके बीच का जो डिफरेंस रहा होगा वो इंटरस्टी तो होगा सर्फ इंटरस्टी है ने इसके बीच का डिफरेंस दो और तो कुछ नहीं है तो डिफरेंस अगर देखा जाये तो डिफरेंस कितना है हमारा 7500 कितने difference है आपका हमें interest कितना दिख रहा है इसके अंदर लेकिन actual interest का खर्चा जो दिखा जाएना है तो वो 7500 का होता क्योंकि हमारे income के उपर जो impact आएगा वो सिर्फ 7500 रुप आएगा यानि कही न कही अब concept क्या है कही न कहीं जब हम खर्चे को income tax कम हो जाता है, save हो जाता है वो पैसा, और जब हमारा income tax बच रहा है, तो वो किसकी वज़े से बच रहा है, interest की वज़े से बच रहा है, तो actual में 1500 मेरा खर्चा नहीं है ना, मेरा खर्चा कितना है, 700.500 जो मेरे pocket से निकल के जाएगा, क्योंकि अगर interest नहीं होता, तो मैं उतना तो सरकार को tax भरता ही भरता, interest होने की वज़े से, मैं सरकार को उस interest की वज़े से कितना tax कम भर रहा हूं, 700.500, तो ultimately मेरा जो interest के expense माना जाएगा, मेरे उपर burden माना जाएगा, वो कितना माना जाएगा, 700.500, इसलिए interest का value कैसे निकालते हैं, I1-T, यानि I कितना है हमारा, 1500, 1-T करेंगे तो क्या होगा, 0.5 हो जाता है tax, तो देखो 700 ही आ गया, तो आप यहाँ पे सामने example है, आपका interest का खर्चा साड़े 700 रुपे पढ़ रहा है आपके उपर burden या 1500, आप बोलते हो सर, interest का खर्चा 1500 है, तो कहां बच रहें 1500, बची नहीं रहें आपके 1500, यानि actual माहिने में interest का खर्चा कितना है, 750, इसलिए हम formula में क्या करते हैं, 1-T, कभी भी interest होगा ना, कभी भी देखना, हमेशा 1-T कर देते हैं, क्योंकि concept यह होता है, कि भी या, interest अगर आपने profit and loss में दिखाया है, तो उसके वज़े से tax का पैसा कम देना पढ़ रहा है, तो actual interest का expense क्या होगा, total interest और कितना tax का payment कम देना पढ़ रहा है, minus करके जो बच्चे का वो खर्चा आएगा, that is आपका यह formula बन जाता है, समझे बात आप, इसलिए formula के अंदर क्या लिखा हुआ है, 1-T divided by NP into 100, समझ में आये नहीं आई है, formula समझ में आ गया, I interest है, NP भी मैंने बता दिया, सारी चीजे, अब question बड़ा simple सा होगा, हमें बस formula लगाना और answer निकालना और कुछ भी नहीं करना इसमें, लेकिन formula का main core जो point था, वो मैंने बता दिया, किसी को इसमें doubt, किसी को doubt बताईए, क्योंकि FM financial management होता है, जो हमारा हो सकता था, वो नहीं हुआ, वो भी मेरा नुकसान है, जैसे मान लो, आप अभी लापरवाई करते हो, लापरवाई करने के बाद आपके 5 साल तक नौकरी नहीं लगती, तो आप मान के चलो, लाख रुपे महिने के इसाब से 12 लाख रुपे और 5 साल में 60 लाख रुपे का आप नुकसान कर वेट होगे, अगर आप सही से नहीं पढ़ाई करते हैं, यह है फाइनिंशल मेनेजमेंट, क्योंकि हम तो सोचते हैं, बई 2 साल नौकरी नहीं लगी, कोई बात नहीं, बट आप उस फेक्टर को कैलकुलेट नहीं कर रहें, अगर 2 साल नौकरी लगती, और अगर आप 1 लाख रुपे महिने की कमाते, तो 1 साल में आपकी 12 लाख रुपे होती, 24 लाख रुपे आपने गवा दिये, अगर वही 24 लाख रुपे आप FD कर देते, तो आप जब आपकी उमर 60 साल होती, तो आपको कम से कम लाख रुपे महिने का पेंसन मिलता, क्योंकि अभी 24 लाख रुपे जमा करोगे, 60 साल की उमर तक आपके कितने सारे मीचुल फंड में पैसे हो जाएंगे, करोड़ो रुपे हो जाएंगे, और वो करोड़ो रुपे आप खा नहीं पागे, तो आप देखो पढ़ाई आपको करनी है, या फिर नहीं करनी वो देख लो, ठीक है न, ये फाइनिंशल मेनेजमेंट आपको सिखाता है, इसी तरीके से एक्स्पेक्टीशन हमारी चलती है झाल सकते हैं, ये खाएंगे रुपे करोड़ी चाहिता है, ये अ, ये खाएंगे, भी चाहिए हैंगे!